तो भक्तो उस नड़ा को देखते विए पहले विचार नहीं गिया छैपुट की दिवार उठाई और जब मिट्टी का दबाव पड़ा तो वो दिवार फाटाई उसको देखते विए साथ सो पुट दिवार है चैपुट की तो साथ पुट की तो तिन सो पुट लंबी है और चार सो और पीस पुट लंबी दिवार जिसमें एक छोटी सी टेकड़ी आती है बाकि चार सो पीस पुट लंबी दिवार नीचे से पंदरा पुट उंडी और नीचे से पंदरा पुट चोडी और बारा पुट उपरा करके बारा पुट चोडी है और उसकी उचाए जाएगी पचास पुट पचास पुट जाएगी उसकी उचाएगी और उसमें राजा महराजाओं की तरह एक बुरुज बनाई है आप लोगों ने बनाई है और उसमें बहुत दान दाताओं ने दान दे दिया गोवर्मेंट का एक पैसा भी नहीं लगा है और कम से कम मुझे ध्यान है कि पूरा होगा गोवर्मेंट के प्रजोग के अलवा तो लगबग 50 लाग से उपर ओर लगेंगे और देड करोड की भक्तों की सेवा देड पुनी दो करोड की भक्तों की सेवा हो चोच तो प्रेभक्तो इसके बाद में गोवर्मेंट का पैसा लगेगा तो आप ये नहीं सोचें बाबाजी नंदी साल अपना रहोचें यह जो रहा होगा बाबाजी ने डेट करोगे प्यातो गोवर्मिंट काई पास होगा यो तो कोठाबर बात कर रहे हो इसमें आप ऐसी भाव ना रखोगे तो वो पाप आप कोई लगेगा मेरे को नहीं लगे अब जो लग रहा है वो हो सकता है मैंने पचास लाग तो कम से कम बताएं नगद और जो भक्तों की सेवा होगी वो एक क्रोड से अभी भी कम नहीं होगी तो देट क्रोड का खर्चा है देट क्रोड का प्रे भक्तों 20 लाग का तो सामान आ चुका है लोहा और ये सामान तो प्रेभगतों मैं ये कह रहा हूँ, ये जागर्ती क्यों हुई? ये जागर्ती क्यों ही, पिछली साथ जनवरी में, मैं भक्तों की पीच में बोल रहा था, कई नन्दी साला बढ़ जाएं, तो भी अवारा सांड नहीं बचेंगे, पिछली साल की घटना है, जनवरी में, तीन पीकप भरी यांसे, हमारे टोड़ा छेत्र से, गोशेवा दल, नांगर चोदरी का फोन आया, बिलोद के पास, और कहाई महराद आपके यहांसे तीन पीकप भर गई, इनको रोकों कावालों को कह करके, तो उनको पता लगया, दो पीकप तो उन्होंने टोड़ा से उधर फैक दी, और एक पीकप इदर से, यह बच्चा गया, खाला खोटा में, जाकर के, नो जवान है हमारे, यह सब बच्चे, जो नर्सी है, और कई बच्चे हैं, यह सब की गाट है, जो जड़नारी में चाते ही, उसको रोक लिया, फिर वो उल्टी बगी, इदर से क्रेसरवान लोक लिया, अब मंदिर के सामने रस्ता खाली था, जैदपरा में फोन किया, तो जैदपरा वाले लोग, लोगों ने सोचा, जीन खाला की तरफ गई, तो उस नहीं क पवाले ने जैदपरा से, जो जो दांतल के राष्टी में डाल दी उस, जो पीकप को, ये काड़ा कोटा के बच्चे, जैदपरा के बच्चे, चीठला के बच्चे, ये तीन गाड़ी बरके, उस पीकप का पीछा किया, फिरे भकतो, क्रेर सरवालों को पता लगा, कि बाब बाबाची है नहीं, और बाबाची का चेला, कुबा अंगड़े फस गया, तो वो भी रिवाल वर बंदूक लेके, इन दोनों, तीनों गाड़ी, दोनों गाड़ीं को बीच में कर लिया, और उन लोगोंने भायरें करी या ने करी या उनको मोका नहीं मिला, प्रंतु ये मे आखू से मैंने देखा, कि उपीकप के उपर बोनट पर 50 किलों के 7 किलों के और 57 किलों के पथर रखे ते जहां मोड़ा होए, वाँ पथर डाल दी, एक अत्यार उनके पास नहीं था, जो एक पत्ती के उपर के लिए रुपा देते हैं, वो पत्ती रस्ते में डाल देते हैं उक्की ले, जो टायरों को फोर डालते हैं, वो नहीं था, नहीं तो ये पहुशते भी नहीं, और फर्थर डाल दिये, मैं भी अब बुटिक बुडापे के ओर जा रहा हूं, मेरे को चिंता होगी, गिर्दर था, ये बिनोत था, और बोल जी तो कहीं कहये हुए थे, सारे ब टायरों की दुक, वो पाइंचरों की दुकान थी, तो टरकों के और ट्रैक्टरों के बड़े टायर उस मोड में जा दी और आगे खड़े हो गई, जब रामपुला तोलडा की तरफ वो गाटी जाने लगी, उस समय वो टायरों उसके बीच में फंस गए, और वो वहां एक् लगे उस ड्राइवर को, मैंने का कानून हाथ में मत लो, दातिल से पुलाओ, पुलिस को फोन किया, और उसको पुलिस के वाले किया, उन नंदियों को, जो बंदन मुक्त कराया, तो प्रेभगतों, ये घटना देखके मेरे मन में ही आया, ऐसी घटना कभी दुबारा भी हो होती है, भगवान ऐसी करपा करें, तिसे ये नंदी आजपास के छेतरों के छेतर के गाउं के नंदी है, ये एक जगे, ऐसी जगे हो जाए, तो वो संक्रब काम किया, नंदी साला पास हुई, अब आपकी नंदी साला में, देखो, इस सब भक्तु में कोई भेद नहीं है, भाईया, आप बुरा मत मानना, एक काला कोटा का, जैद चला का, जीतला का, लादी का बास का, ऐई शाण निगा बाबाजी, तो नंदी साला में क्यों देहां, ये भेद मौ मत सोच लेना, नंदी कहीं के भी हैं, पान सो, वैसे तो शाड़े तीन सो नंदी हैं, गोर्मेंट के जो पास हुएं, जो साड़ी तीन सो अवारा सांट रख सकते हैं, पर जगह इतनी बड़ी है, कि पान सो नंदी भी रह जाएंगे, गवू भी रह जाएंगे, तो आप लोगों से मैं चंदा नहीं मांग रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं, आप से चाए मैं सो नंदी साला बनवा दूं अपने जीवन में, परन्तु नंदी फिर भी नहीं बचेंगे, वो इसलिए भारत वर्ष में, अब आपको पता है, मैं ज्यादा टेम नहीं ले रहा हूं, पर मैं जो मेरे पीड़ा है, वो बता रहा हूं, मेरे टेम में मैं बच्चा था, जब य हैं, गवू बाच्चडो लिया थी, बाच्चडो जातो, जणा पाहत बनाता पाहत, अर छोड़ों या कोशो, जो आनन्दों तो कुशीवे थी, और आज इन टेक्ट्रों ने, बैलों को अनुप्योगी बना दिया, बेकार कर दिया, मैं ये नहीं कहता, कि टेक्ट्रों से आ आप खेती मत करो, जल्दी खेती हो जाती है, सब मशीनों से सब खेती हो जाती है, परंतु, आप जमीदार हो, जिसके पास दस बिगा जमीन है, वो दो बैलों की चोड़ी अवस से पाले, ये संकलब आज हैं, दाउधाम में लोग, और उनसे दस बिगा में एक बिगा की खे की करो और उनका ही गोबर गेरो में अपने पास की नंडी साला और गवू साला का जो गोबर ले जाओ और उसी एक भीगा में गेरो सारा की पूर्थी दों नहीं को नहीं कि आप